अस्सलाम वालेकुम everyone, I am Atif Javed and welcome to my channel Passport to World. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप Student visa के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी यूनिवर्सिटीज़ के application process कब स्टार्ट करना चाहिए, यूनिवर्सिटीज़ की डेडलाइंस कब होती हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो सबसे बड़ा मसला है अभी वो वीज़ा appointment का है, आपको Embassy की appointment कब अप्लाई करनी है। Germany के अंदर मोस्टली दो इनटेक्स होती हैं, एक विंटर इनटेक होती है और एक समर इनटेक होती है। जो विंटर इनटेक होती है उसका जो application process है मोस्टली वो अप्रैल से स्टार्ट हो जाता है जो कि जुलाई तक जाता है और उसकी जो डेडलाइन होती है वो जुलाई के अंदर होती है। उनकी जो विंटर की जो क्लासेस होती हैं मोस्टली वो अक्टूबर और नवंबर के अंदर होती हैं। फिर सेकंड जो इनटेक होता है वो कुछ university समर के अंदर भी अपना प्रोग्राम ऑफ़र करती हैं, उसकी जो application process है वो सितंबर से लेकर जनवरी तक चलता है। उसकी जो डेडलाइंस होती हैं मोस्टली वो जनवरी के अंदर होती हैं और उसकी जो क्लासेस हैं वो मार्च और अप्रैल के अंदर स्टार्ट हो जाती हैं। अब एडमिशन तो आपका हो गया, लेकिन अभी Germany के अंदर आने के लिए जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम चल रहा है वो appointment का मसला चल रहा है। हमारी दफ़ा भी appointment का मसला था, लेकिन उस टाइम क्यू थी तो आपको कभी ना कभी appointment आई जाती थी। अभी जो appointment का प्रोसेस है वो बड़ा डिफरेंट है, karachi के लिए डिफरेंट है और Islamabad के लिए डिफरेंट है। karachi के लिए क्या होता है कि वो स्लॉट्स ओपन होती हैं जर्मन टाइम बारह बजे, तो उस टाइम पे स्टूडेंट्स बैठते हैं रात को और रोज़ appointment देखते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली काफ़ी मुश्किल होती है उनको appointment बुक करने के लिए। मुझे रोज़ मैसेज आते हैं कई स्टूडेंट्स के कि आप मेरी हेल्प कर दें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं उनकी हेल्प नहीं कर सकता। मेरी एक वीडियो है जिसमें मैंने कुछ बेसिक टिप्स शो की हुई हैं karachi में अपॉइंटमेंट्स बुक करने की, ऊपर आपको लिंक शो रहा होगा, आप उसको देख सकते हैं अगर आपको वो यूज़फुल लगती है तो। अब आते हैं Islamabad Embassy की appointment के ऊपर। अब Islamabad Embassy जो है वो विंटर इनटेक के लिए सेपरेट appointment बुक करती है और समर के लिए सेपरेट। अभी मोस्टली विंटर इनटेक चल रहा है तो अभी विंटर्स की appointment चल रही है। ये जो विंटर इनटेक की अपॉइंटमेंट्स है ये Embassy ने मई के अंदर ओपन की थी। अब हुआ ये कि मई में जब Embassy ने appointment बुक की तो बहुत से लोगों ने विद इन appointment बुक करने के within one hour, within two hours appointments book कर ली, और लेकिन अभी तक विद इन थर्टी मिनट्स वाली लोगों की अपॉइंटमेंट्स नहीं आई। दैट मीन्स आपको विद इन टेन मिनट्स के अंदर अपॉइंटमेंट्स अप्लाई करनी होती हैं। अभी लेकिन समर के लिए आप प्रिपेयर हो रहे होंगे तो समर के लिए प्रिपेयर होने के लिए आपको क्या करना है कि आपको Embassy की वेबसाइट को देखना है। लास्ट टाइम Embassy ने सितंबर के अंदर अपॉइंटमेंट्स ओपन की थी समर के लिए। अब होगा क्या कि आपने फॉर एग्जांपल अगर समर के अंदर आना है तो आप क्या करेंगे कि आपने Embassy की वेबसाइट को कंटिन्यूसली देखना है और जिस दिन Embassy ने अनाउंस कर दिया कि हम फॉर एग्जांपल इस डेट को सितंबर में आ, समर के लिए appointment बुक करेंगे, तो आपने उसी रात को बैठ के विद इन टेन मिनट्स के अंदर कोशिश करनी है कि अपनी appointment अप्लाई कर देनी है। लास्ट में मैं आपको कुछ एडवाइस दूंगा कि आप अपना application process कोशिश करें कि जितना जल्दी स्टार्ट कर सकते हैं करें, क्योंकि कुछ university जहाँ पे होती हैं वो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व की बेस पे एडमिशन देती हैं। यहाँ पे कुछ स्कॉलरशिप्स होते हैं university के अंदर जिनकी रिक्वायरमेंट होती है एडमिशन लेटर, तो अगर आप जल्दी application process को फॉलो करेंगे तो आपके लिए ये चीज़ लेना आसान होगा। सेकंड जो बहुत बड़ा प्रॉब्लम है यहाँ Germany के अंदर अकोमोडेशन का, जब आपके पास जल्दी एडमिशन लेटर आ जाएगा तो आप उस प्रॉब्लम से भी आसानी से निकल सकते हैं।
थर्ड, आपको प्री प्रिपरेशंस की बहुत ज़्यादा बेनिफिट हो जाते हैं, आप प्रिपरेशंस कर लेते हैं। फोर्थ, आपको वीज़ा हासिल करने में बहुत आसानी हो जाती है। एट द एंड आप अपनी university जो आपने प्रोग्राम शॉर्ट लिस्ट किए हैं उसकी स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स को देखें, क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटीज़ को जो application process है वो बहुत जल्दी स्टार्ट होता है। जैसे मेरी केस में टेक्निकल university म्यूनिख थी तो मेरा एप्लीकेशन जो है वो जनवरी के अंदर स्टार्ट हो जाती है। तो आप अपनी स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट अपने प्रोग्राम के लिहाज से देखें। आपको मज़ीद यूज़फुल वीडियोज़ मेरे चैनल पे मिलेंगी, so do subscribe the channel and see you next video.